सो हेलो एवरीवन, मैं आपकी होस्ट आलिया आज फिर से एक बार आप सबका स्वागत करती हूँ हमारे आपके official YouTube channel Yamuna express Gurudev real estate में। तो हम आ गए हैं आज फिर से एक नई वीडियो के साथ, एक नई लोकेशन को लेके। तो आज आप जिस लोकेशन को देखेंगे वो लोकेशन है आपकी Greater Noida एक्सटेंशन की या फिर ग्रेटर आपका नोएडा वेस्ट कह सकते हैं। यहाँ की लोकेशन है जिसकी हम बात करें लोकेशन की, वो है greater Noida Kisan Kota authority plots Saini Greater Noida में। तो बेसिकली आज हम सैनी की लोकेशन देखेंगे जो कि सिचुएटेड है Greater Noida वेस्ट में, या जिसे हम नोएडा एक्सटेंशन के नाम से जानते हैं। तो जो लोग ये प्लान कर रहे हैं कि उन्हें एक्सटेंशन में इन्वेस्टमेंट करना है 6% के प्लॉट में, वो इस लोकेशन को देख सकते हैं। इस लोकेशन का एक और ऑप्शन उनके साथ ऐड हो गया कि वो अगर आगे कुछ प्लान करते हैं एक्सटेंशन में परचेजिंग का, तो इस लोकेशन को कनेक्ट कर लें और यहाँ पे अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कि आपकी क्या नीड है, आपकी क्या रिक्वायरमेंट है और आपका पॉकेट आपको क्या अलाउ करता है, उसी के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे डिसाइड कर लें कि आपको एक्सटेंशन की जितनी लोकेशन हम अभी आपको दिखा रहे हैं और आगे भी और वीडियोस में आप यहाँ की, क्योंकि और भी काफ़ी लोकेशन है तो वो आप हम कवर करेंगे और आप वहाँ से डिसाइड करिएगा कि आपने किस लोकेशन पे इन्वेस्टमेंट करनी है, आपके अकॉर्डिंग कौन सी आपको सूट कर रही है। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज हम वीडियो में सैनी की लोकेशन देख रहे हैं और आपको पता है हम जब भी किसी भी वीडियो को देखते हैं तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं उसका मास्टर प्लान। मास्टर प्लान से मैं आपको ये दिखाना चाहती हूँ कि जो लोकेशन हम आज कवर कर रहे हैं उस लोकेशन के सराउंडिंग्स में और कौन-कौन सी लोकेशन है। साथ ही साथ तब तक आप मास्टर प्लान को स्क्रीन पे देखते हुए ये देख लेते हैं कि और क्या-क्या लोकेशन यहाँ पे आ रही है। तो आज हम जिस लोकेशन की बात कर रहे हैं सैनी की लोकेशन, जो कि सेक्टर 12 में सिचुएटेड है। सेक्टर 12 आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने मार्क किया, इसमें ये सैनी की लोकेशन सिचुएटेड है। और इसी के साथ आप देख सकते हैं ये रहा सेक्टर 2 और 3 की लोकेशन, जो कि Greater Noida प्राधिकरण का रेजिडेंशियल सेक्टर है, जिसमें 2009 में Greater Noida प्राधिकरण ने चार साइजेस में प्लॉट अलॉट किए थे, 120, 220, एक सौ बासठ और 200 स्क्वायर मीटर के आसपास के साइज में यहाँ पे इन्होंने अलॉटमेंट की थी। तो इसके साथ ही ये लोकेशन है। सब सबसे पहले इस लोकेशन को आप देखेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे टोटल इंडस्ट्रियल कॉरिडोर है जो कि ये लोकेशन के साथ लगा हुआ है। तो ये सबसे बड़ा बेनिफिट इस लोकेशन को मिलता है कि अगर आप 6% में कोई कॉमर्शियल एक्टिविटीज़ करने का प्लान कर रहे हैं तो आप इस लोकेशन में मान के चलिए कि इंडस्ट्रियल कॉरिडोर होने की वजह से जो भी कॉमर्शियल यूज़ करेंगे वो आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा और अच्छा रिटर्न आपको दे के जाएगा। अब लोकेशन एक बार आप डिसाइड कर लें कि आपके अकॉर्डिंग ये सुटेबल है या नहीं है। साथ ही साथ अगर हम इसकी कनेक्टिविटी की बात करें तो कनेक्टिविटी आप यहाँ की देखेंगे, सबसे पहले ये जो रोड 130 मीटर की जा रही है ये सीधा जाती है नॉलेज पार्क फोर को कनेक्ट करती है, जहाँ पे आपको मिलता है GNIDA metro station, Greater Noida industrial development authority के नाम से ये मेट्रो स्टेशन है। नॉलेज पार्क फोर में ग्रेटर मेट्रो स्टेशन पड़ेगा। तो यहाँ से आप सीधी 130 मीटर वाली रोड लेंगे जो कि आगे तिलपता होते हुए आपको गौर चौक से दो रूट में डिवाइड हो जाती है। एक तो आपका नोएडा साइड जाता है, दूसरा आगे आपको गाजियाबाद कंटिन्यू करता है। तो एक तो इसके साथ ये लोकेशन है, साथ ही साथ अगर आप इसकी लोकेशन परी चौक से देखेंगे तो ये वाली रोड आप लेंगे, ये रोड है जो सीधा आपको परी चौक पे लेके जाएगी। ये 80 मीटर की वाइड रोड है। यहाँ से अगर आप परी चौक की डिस्टेंस को देखेंगे तो लगभग आप अंदाज़ा लगा सकते हैं 10 किलोमीटर के आसपास का डिस्टेंस इस लोकेशन से आपको परी चौक का देखने को मिलेगा। ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे की अगर हम बात करें, क्योंकि एक कनेक्टिविटी का ऑप्शन वो भी है, अगर यहाँ से हम ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे की कनेक्टिविटी देखते हैं तो मान के चलिए 14 टू 15 किलोमीटर के अप्रॉक्स आपको ये डिस्टेंस देखने को मिलेगा। डीएमआईसी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है कनेक्टिविटी का जो हम देखते हैं दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर का। तो डीएमआईसी आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं फोर किलोमीटर के आसपास का डिस्टेंस आपको डीएमआईसी से इस लोकेशन का देखने को मिलेगा। यहाँ से अगर तिलपता गोल चक्कर का डिस्टेंस आप देखेंगे तो वो भी आप अंदाज़ा लगाइए कि चार किलोमीटर के आसपास का तिलपता से इस लोकेशन का डिस्टेंस है। तो कनेक्टिविटी ओवरऑल बहुत अच्छी है। हमने जिस तरह से आपको डिस्क्राइब किया, आप यहाँ पे क्लियर कर पा रहे होंगे कि कई ऑप्शन हैं यहाँ से कनेक्टिविटी के और किसकी क्या डिस्टेंस है वो मैंने ऑलमोस्ट इसमें आपको कवर की है। इस लोकेशन पे आप मान के चलिए बहुत ज़्यादा डिमांड आती है, 65 परसेंट से भी ज़्यादा की ऑक्यूपेंसी है इस लोकेशन पे। तो आप यहाँ पे कोई भी इन्वेस्टमेंट करते हैं वो बहुत सेफ रहेगी। यहाँ पे अगर आप कुछ टाइम के लिए भी शॉर्ट टाइम का गोल है आपका इन्वेस्टमेंट का, तो भी आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं, वो बहुत जल्दी फुलफिल हो जाएगा। Within a two to three years में ये जो शॉर्ट टाइम का गोल है आपका ये यहाँ पे फुलफिल हो जाएगा। तो बेसिकली इस लोकेशन के मास्टर प्लान में हमने ये सारी इन्फॉर्मेशन देखी। अब हम चलते हैं इसके लेआउट पे। लेआउट पे अगर हम बात करते हैं, सबसे पहले ये जो हमें बड़े बड़े प्लॉट्स यहाँ पे दिख रहे हैं ये इनके ग्रुप हाउसिंग के प्लॉट्स हैं। काफ़ी बड़ी बड़ी ग्रुप हाउसिंग इस लोकेशन पे है और साथ ही साथ ये ग्रुप हाउसिंग में जो सोसाइटी है इसके अंदर के जो प्लॉट्स हैं ग्रुप हाउसिंग के अंदर की सोसाइटी में जो भी इनमें इन्होंने डिवाइड किया हुआ अथॉरिटी ने। तो इस लोकेशन पे आपको ग्रुप हाउसिंग काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगी। ये भी आप यहाँ पे ग्रुप हाउसिंग के ही सारे प्लॉट्स देख सकते हैं। ये जो पूरी बेल्ट है ये आपकी कॉमर्शियल बेल्ट है, ये पूरी बेल्ट कॉमर्शियल बेल्ट है।
तो अगर आप कॉमर्शियल एक्टिविटी के माइंड में रख के चल रहे हैं तो आप देख सकते हैं नियर पे बहुत ज़्यादा फैसिलिटीज़, एक क्राउड जो होता है, एक क्राउड जिसे हम कहते हैं, वो आपको इस लोकेशन पे बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो बेसिकली उससे होगा क्या कि यहाँ पे आप जो भी इन्वेस्टमेंट करेंगे, अगर आप अपना ही कुछ कॉमर्शियल कर रहे हैं वो भी काफ़ी हिट हो जाएगा। अदरवाइज़ आप किसी को रेंट पे भी दे रहे हैं, कोई और बंदा यहाँ पे रेंट पे अगर आपसे लेके आ, कुछ भी अपना कॉमर्शियल एक्टिविटी करता है तो उसमें भी एक अच्छा एप्रिसिएशन उसको मिलेगा, तो आप अच्छी रेंटल अर्निंग यहाँ से कर सकते हैं। साथ ही साथ ये सारे प्लॉट्स हैं, यहाँ पे प्लॉट साइज 120 मीटर से लेके आपको 1000 स्क्वायर मीटर से भी बड़े देखने को मिल जाएंगे। रोड साइजेस यहाँ पे सारी 12-12 मीटर की रोड है, ये आप देख सकते हैं। ये लोकेशन जो है ये सुनपुरा विलेज की लोकेशन है। इस साइड में इसके सेक्टर 12A, ये पूरा सैनी विलेज है और इस साइड पे आपको सेक्टर 11 देखने को मिल जाएगा। ये सेक्टर 11 की लोकेशन है। साथ ही साथ जो मैंने आपको रोड बताई थी नॉलेज पार्क 4 मेट्रो स्टेशन, यानी कि गनेडा मेट्रो स्टेशन से जो रोड आपकी तिलपता होते हुए गौर चौक को जाके आगे नोएडा टू गाजियाबाद को डिवाइड हो रही थी, वो रोड आपकी ये वाली 130 मीटर की रोड है, इस लोकेशन पे आप देख सकते हैं। और ये रही आपकी 80 मीटर की रोड जो मैंने आपको आगे बताई थी। तो ये कुछ लोकेशन है, लेआउट पे आप देख सकते हैं। अगर आप इस लोकेशन पे आपको कुछ चीज़ें क्लियर हो रही हैं, कुछ समझ आ रहा है, तो हम आपको लेके चलेंगे इसके मार्केट रेट पे। तो बेसिकली हम बात करेंगे मार्केट रेट की, तो 120 से 250 स्क्वायर मीटर का रेट अंदाज़ा आप लगा सकते हैं। अप्रॉक्स अप्रॉक्स आपको 55,000 से 60,000 रुपये पर स्क्वायर मीटर का पड़ेगा। 250 से 500 स्क्वायर मीटर का रेट आपको 50,000 से 55,000 रुपये पर स्क्वायर मीटर, 500 से 750 स्क्वायर मीटर का रेट 40,000 से 45,000 रुपये और 750 से 1000 स्क्वायर मीटर का रेट 35 टू 40,000 रुपये पर स्क्वायर मीटर। इसके बाद साइजेस बड़े होते जाएंगे, रेट घटता जाएगा, जो कि मैंने आपको सारी वीडियोस में क्लियरली बताया है। जितना छोटा साइज़ रहेगा उतना ज़्यादा उसका रेट होता है, जितने बड़े साइज़ में आप जाएंगे रेट उतना कम होता जाएगा। बाकी ये रेट जो है सारे आपके डिपेंड ऑन लोकेशन कंडीशन आते हैं। ये हमने टेंटेटिवली बताया कि आप एक बजट प्लान कर सकें कि किस रेट के आसपास आपको चीज़ें इस लोकेशन पे मिल सकती है। बाकी रेट जो आप मार्केट रेट पे जाएंगे, जो इन्वेंट्री मार्केट में आ रही है, जो आप हमें कॉल करते हैं या हमसे कनेक्ट करते हैं, जो हम आपको बताएंगे, वो इन्वेंट्री पूरी पूरी उसके रेट वेरी करते हैं कि इन्वेंट्री की कंडीशन क्या है। उसमें कोई कॉर्नर हो सकता है, कोई पार्क हो सकता है, कोई जनरल प्लॉट हो सकता है, उसकी लोकेशन, उसमें कंप्लीशन है, प्लॉट है या किसी ने कुछ बना रखा है, उन सारी कंडीशन के बेस पे उनका रेट होता है और पीछे से क्लाइंट की क्या डिमांड आ रही है उसके अकॉर्डिंग रेट वेरी करता है। अब हम चलते हैं इसके प्रोसेस ऑफ परचेज पे।
प्रोसेस ऑफ परचेज की बात करें तो सर्कल रेट आप यहाँ पे देखेंगे तेरह हज़ार रुपये पर स्क्वायर मीटर, ट्रांसफ़र चार्ज सात सौ पच्चीस रुपये पर स्क्वायर मीटर और स्टैम्प ड्यूटी लगेगी पाँच परसेंट की यहाँ पे। तो बेसिकली आप जो यहाँ का सर्कल रेट देख रहे हैं वो तेरह हज़ार रुपये का है, तो उसके हिसाब से प्लॉट की कॉस्ट का पाँच परसेंट का आपकी स्टैम्प ड्यूटी जाएगी और सात सौ पच्चीस रुपये पर स्क्वायर मीटर यहाँ पे ट्रांसफ़र चार्ज लगता है। इसके साथ थोड़े बहुत मिसलेनियस चार्जेस भी होते हैं, जो कि जब आप सारी डिटेल्स में जाते हैं लोकेशन पे साइज़ के अकॉर्डिंग फिर जो वैल्यू बैठती है उसी के हिसाब से सारा कैलकुलेशन होता है। बैंक लोन अवेलेबल है यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं जो भी आपने फंडिंग करनी है उसके साथ साथ कुछ फंड्स की कमी होने पे आप बैंकिंग सपोर्ट ले सकते हैं, किसी भी बैंक से लोन करा सकते हैं, बैंक लोन ईजिली अवेलेबल है। तो ये एक नई लोकेशन थी सैनी की। आज हमने सैनी की लोकेशन देखी और उसकी फैसिलिटीज़ देखी है। एक्सटेंशन में इन्वेस्टमेंट का कुछ भी प्लान है तो हम इस लोकेशन को कवर कर सकते हैं, इस लोकेशन को एक ऑप्शन लेके चल सकते हैं। साथ ही साथ इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन होते हैं, कोई क्वेरी होती है तो हमारा official YouTube channel Yamuna express में Gurudev Real Estate में, जहाँ पे आप मुझे देख रहे हैं, आप कमेंट बॉक्स के थ्रू हमसे कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपके सारे सवालों का जवाब दूंगी। साथ ही साथ ये हमारा Office Address है AC fourteen P Ansal Golf Link one, adjoining Yamuna Expressway Authority, Greater Noida. कुछ नंबर स्क्रीन पे आपके पास है nine eight seven three double four two nine seven one, nine six six seven five one nine zero zero two, nine nine five eight five four eight six four one. इन तीनों नंबर का यूज़ करिए। आपकी जो भी क्वेरी होती है, जो भी क्वेश्चन होते हैं, यहाँ पे आप हमसे डिस्कशन कर सकते हैं, अपने क्वेश्चन पूछ सकते हैं। हम आपको यहाँ पे पूरा जो एक बेस्ट सोल्यूशन होता है वो देंगे। ऑनेस्टली के साथ आपकी डील मैच्योर कराएंगे। जो आप हमसे एक्सपेक्टेशन रखते हैं वो हम आपके एक्सपेक्टेशन को ऑनेस्टी के साथ फुलफिल कराएंगे। तो बेसिकली आप हमसे यहाँ से कांटेक्ट करिए, आपकी जो भी क्वेरीज और जो भी क्वेश्चन होते हैं वो आप हमसे ज़रूर करिए। ये कुछ हमारे जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, इंस्टाग्राम आईडी हो गई, फेसबुक आईडी हो गई और ये वेबसाइट का यूआरएल एड्रेस कोड है। तीनों मीडियम का यूज़ करिए, यहाँ पे हमें फॉलो करिए। पर डे हम यहाँ पे एक नई अपडेट के साथ आते हैं, कुछ नई पोस्ट देते हैं जो वन शॉट वन व्यू में आपके थॉट्स को क्लियर करते हैं। तो आज की वीडियो में आपने बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देखी सैनी की लोकेशन की। इस लोकेशन को भी एक बार ज़रूर सर्च करें, देखें और अगर एक्सटेंशन का कुछ भी इन्वेस्टमेंट का प्लान कर रहे हैं तो आप इसे भी ऑप्शन में ले सकते हैं, बहुत अच्छी और प्राइम लोकेशन है। तो फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे आज के लिए दीजिए इजाज़त। मिलूंगी एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you so much.